तो अभी गो को यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आपको जाना है यहाँ पर, आप देख सकते हो गो डॉट डेव, ये ऑफिशियल Website है। यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर ये ऑफिशियल Website ओपन हो जाएगी। आ, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो गेट स्टार्टेड के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड जो है ऑप्शन, आ, इसको आपको करना है क्लिक। और उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि अलग-अलग आपके ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए यहाँ पर आपको अलग-अलग बाइनरीज मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एप्पल मैक ओ एस यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इसको जो आर्म सिक्सटी फोर है इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो आप आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से इसको डाउनलोड कर दीजिए। तो इसको मैं कर लेता हूँ डाउनलोड, और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है। देखिए जैसे ये डाउनलोड हो जाता है फिर इसको हम इंस्टॉल करेंगे। सो ये डाउनलोड हो चुका है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरह का जो इंस्टॉलर है वो ओपन हो जाएगा। कंटिन्यू करना है, काफ़ी सिंपल है, बस आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। इंस्टॉल करते हैं, पासवर्ड मैं डालता हूँ अपना और ये अब इंस्टॉल हो जाएगा। तो अब देख सकते हो यहाँ पर गोलैंग इंस्टॉल हो चुकी है। इसको क्लोज़ करते हैं और डाउनलोड किया हुआ था उसको मूव टू बिन करते हैं, सब कुछ ठीक है। अभी जल्दी से मैं टर्मिनल ओपन करता हूँ और यहाँ पर अगर मैं करता हूँ गो वर्जन, ऐसे करते हैं तो आप यहाँ पर देख पाओगे गो का कौन सा वर्जन यहाँ पर डाउनलोड हुआ है, जो कि 1.22, जो कि लेटेस्ट वर्जन है इस रिकॉर्डिंग के टाइम का। ठीक है, तो मेक श्योर करना कि आपका ये वर्जन यहाँ पर है या फिर जो भी लेटेस्ट वर्जन है। ओके, सो गो यहाँ पर हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम हमारे सीरीज़ के अंदर आगे बढ़ते हैं।